हेलो माय डियर फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? मैं हूं आपका दोस्त और एजुकेटर Kumar Aman और आज आपके लिए लेकर आया हूं बिल्कुल नया वीडियो। तो ये एक strategy वीडियो है जिसमें हम लोग कुछ नया डिस्कस करेंगे। तो सर आज क्या डिस्कस करने वाले हैं हम? आज हम लोग डिस्कस करेंगे perfect strategy for revision. तो मैं आप लोगों को बता दूं, ये जो मेथड है ये बहुत ही ज्यादा इफेक्टिव मेथड है। जब मैं प्रिपरेशन कर रहा था तो मेरे टीचर्स ने मुझे बताया था इस, इस तरीके के बारे में कि आपको ऐसे रिवीजन करना है, और मैंने ये ट्राई किया और मैं सच बता रहा हूँ ये काफी ज्यादा बेनिफिशियल होने वाला है आप लोगों के लिए। तो वीडियो को अंत तक देखना, जो मैं बोलूं उसको अपने लाइफ में इंप्लीमेंट करने की कोशिश करना और आप खुद ही देखोगे कि आप पहले से बेटर हो गए हो। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं। सो दिस अबाउट मी, मेरा नाम है Kumar Aman और मैंने आईआईटी रुड़की से बीटेक किया है। मैं पिछले चार सालों से आप जैसे प्यारे प्यारे बच्चों की मदद कर रहा हूं ताकि उनका सिलेक्शन भी आईआईटी में हो सके और उनमें से कई सारे बच्चे अभी आईआईटी में हैं। मैथमेटिक्स मुझे काफी ज्यादा पसंद है, इसीलिए मैंने टीचिंग को अपना प्रोफेशन बनाया और आप लोगों को मैथ्स पढ़ाता हूँ। तो अगर आप चाहते हो कि आपकी प्रिपरेशन और लोगों से बेटर हो, ठीक है, आपके प्रिपरेशन को एक बूस्ट मिले, तो आप अनअकैडमी का प्लस या आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन देख सकते हो, क्योंकि उसमें डेली बेसिस पे आपको लाइव क्लासेस मिलती हैं, वीकली टेस्ट होते हैं और उनका एनालिसिस भी प्रोवाइड किया जाता है। साथ ही साथ इंडिया के टॉप एजुकेटर्स, टॉप ऑथर्स खुद अनअकैडमी के प्लेटफॉर्म पे आपको पढ़ा रहे हैं। तो ये one in a life time opportunity है, इसको मिस मत करना। क्लियर है? चलो, तो अगर आप प्लस का सब्सक्रिप्शन लोगे ट्वेल्व मंथ्स का तो प्राइस है क्या सर? थर्टी फोर सिक्स हंड्रेड फिफ्टी और एटीन मंथ्स का forty two five hundred twenty five और ट्वेंटी फोर मंथ्स का फिफ्टी थाउजेंड फोर हंड्रेड। तो अगर आप मेरा कोड यूज करोगे के ए एम लाइव तो आपको इंस्टेंट मैक्सिमम अवेलेबल डिस्काउंट मिल जाएगा। आइकॉनिक के प्राइसेस क्या है सर? ट्वेल्व मंथ्स का है fifty eight five hundred, eighteen months का सेवेंटी टू थाउजेंड और ट्वेंटी फोर मंथ्स का है नाइन्टी थाउजेंड। तो use my code K A M live and get maximum available discount. चलो अब हम लोग बात करते हैं जो हमारा आज का एजेंडा है, टॉपिक है, जिस इशू पे हम लोग बात करने वाले वो क्या है, रिवीजन। तो सबसे पहली और इंपॉर्टेंट चीज मैं आप लोग को ये बता दूं, सारे बच्चों के लिए, आप कोचिंग कर रहे हो, कोचिंग नहीं कर रहे हो, सेल्फ स्टडी कर रहे हो, कुछ भी कर रहे हो, अगर आप प्रिपरेशन कर रहे हो एग्जाम के लिए, तो सबसे इंपॉर्टेंट टिप ये है कि रिवीजन जो है वो आपको डेली बेसिस पे करना है। ये ऐसा नहीं करना है कि छह दिन पढ़ाई की सिर्फ संडे को रिवाइज कर रहे हैं, ये मत करना कभी भी, क्योंकि हमारा माइंड क्या कि एक मशीन की तरह है, है ना। एक ही दिन में सब कुछ उसके अंदर डाल दोगे तो फिर क्या होगा, वो ओवरलोड हो जाएगा। तो थोड़ा थोड़ा रोज रिवाइज करने के लिए टाइम निकालो। अगर मैं आपको आइडियल बताऊं तो डिस्ट्रीब्यूशन ऐसा होना चाहिए, सेवेंटी परसेंट आप कुछ नया पढ़ो और थर्टी परसेंट टाइम रिवीजन को दो डेली बेसिस पे।
आप बिगनर हो या दो साल हो गए आपके प्रिपरेशन करते हुए, ढाई साल हो गए, डेढ़ साल हो गए, मैटर नहीं करता है। Revision सभी बच्चों को डेली बेसिस पे करना है। क्लियर है? चलो अब हम लोग बात करेंगे कि सर कैसे करना है वो बता दो। ठीक है, बता रहे हैं आप लोगों को। तो देखो Revision करना कैसे है। आपने एक टॉपिक पढ़ा, मैं मैथ्स का ही उठाता हूँ कोई भी टॉपिक, मैं उठाता हूँ मैट्रिसेस। मैट्रिसेस आपने एक टॉपिक है वो पढ़ लिया, कहीं से ही पढ़ लिया, कोचिंग से पढ़ा, सेल्फ स्टडी किया, यूट्यूब के लेक्चर्स देखे, वो आपके मन पे है, कहीं से वो मैटर नहीं करता। तो मैट्रिसेस आपने खत्म कर लिया सेवन डेज में मान लो, ठीक है, मैं सपोज बता रहा हूँ कि सपोज आपने सेवन डेज में मैट्रिसेस खत्म कर लिया, तो फॉर एग्जाम्पल फिफ्थ सितंबर तक आपने खत्म कर लिया मैट्रिसेस को। अब क्या करना है, अब पहला Revision आपको करना है तीन दिनों के बाद। तो फिफ्थ को खत्म किया तो सिक्स सेवन्थ एट, तो नाइन्थ सितंबर को आपको मैट्रिसेस को रिवाइज कर लेना है। क्लियर हुआ? अब क्या करना है, फिर सेवन डेज के बाद, सेवन डेज के बाद आपको क्या करना है, फिर से रिवाइज करना है। तो क्या आएगा, सेवनटीन्थ सितंबर, सेवनटीन्थ सितंबर होगा। सेवनटीन सितंबर को क्या करना है, आपका सेकंड Revision हो जाना चाहिए। फिर क्या करना है आपको, फिर अगला Revision होना चाहिए आपका फिफ्टीन डेज के बाद, तो डेट निकाल लेना कब होगा। फिर अगला Revision कब होना चाहिए आपका, थर्टी डेज के बाद, वो निकाल लेना। फिर अगला Revision कब होना चाहिए आपका, थ्री मंथ्स के बाद। फिर अगला Revision क्या होना चाहिए, सिक्स मंथ्स के बाद। तो तुम देख रहे हो कि तुम हर रेगुलर इंटरवल पे Revision कर रहे हो, और अगर तुम ये पैटर्न फॉलो करोगे तो मैं श्योर करता हूं तुम्हें चीजें याद रहेंगी और तुम्हें ये कभी नहीं लगेगा यार ये कि टॉपिक मैं भूल चुका हूं, काफी दिन हो गया, काफी अरसा हो गया ये पढ़े हुए, ऐसा कुछ नहीं लगेगा, क्योंकि आप रेगुलर बेसिस पे पढ़ाई कर रहे हो। तो हमेशा याद रखना क्या करना है, ध्यान से सुनो, टॉपिक जिस दिन खत्म हुआ उसके तीन दिन बाद पहली बार Revision कर लेना, फिर उसके एक हफ्ते के बाद जिस दिन पहला Revision किया उसके एक हफ्ते के बाद दूसरा Revision, उसके पंद्रह दिन के बाद तीसरा Revision, उसके एक महीने के बाद चौथा Revision, फिर तीन महीने के बाद पांचवा Revision, फिर छह महीने के बाद छठा Revision. तो इतना Revision कर लोगे तो मोर देन सफिशिएंट आपके दिमाग में वो चीजें बैठने के लिए, क्योंकि हमारा जो माइंड होता है ना वो क्या होता है, बहुत ही उसमें जो जो सेकेंडरी मेमोरी है वो बहुत ज़्यादा हो, ज़्यादा होती है, परमानेंट मेमोरी कम होती है। तो क्या करते हैं हम लोग, धीरे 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 चीज़ों को बार बार आप रेगुलर बेसिस पे रिवाइज करोगे तो आपके परमानेंट मेमोरी में चला जाएगा। तो उसके लिए आपको यही तरीका यूज करना है। रेगुलर बेसिस पे कैसे रिवाइज करना मैंने आपको बता दिया। अब ये पता कैसे चलेगा सर कि छह महीने के बाद मुझे यही टॉपिक पढ़ना है? तो सिंपल सा वे है, आप या तो एक कल कैलेंडर खरीद लो, तो एक टॉपिक खत्म हुआ तो आप क्या करो, जिस दिन खत्म हो उसी दिन लिख लो यार पांच को खत्म हुआ है ना तो नौ को मेरा पहला रिवीजन है, तो कैलेंडर पे ऐसे गोल कर लो और उस पर लिख दो रिवीजन ऑफ मैट्रिसेस, आपके मन पे है। दूसरा क्या ऐसा कर सकते हो, आजकल तो डिजिटल इंडिया है, है ना, मोबाइल काफी है आपके पास, मोबाइल में अलार्म लगा लो, चार दिनों के बाद नाइन का लगा लो, फिर एक हफ्ते बाद का लगा लो कि सेकंड रिवीजन ऑफ मैट्रिसेस, ऐसे कर करके एक ही दिन में जिस दिन खत्म हुआ उसी दिन आप बना लो। टास्क लिस्ट बना सकते हो आप, ऐप्स आती हैं बहुत सारी जो आपको रिमाइंड करते रहेंगी कि यार आज आपको ये पढ़ना है। तो ऐसा करके पूरे छः महीने तक का रिवीजन का आप बना लो कि ये इस दिन को मैंने ये टॉपिक खत्म किया, तीन दिन के बाद मेरा पहला रिवीजन होना चाहिए, उसके एक हफ्ते के बाद दूसरा, उसके पंद्रह दिन के बाद तीसरा, फिर एक महीने के बाद, फिर तीन महीने के बाद, फिर छः महीने के बाद। तो ये उसी दिन क्या कर लो, जैसा आपका मन करे आप बना लो और उसको उस दिन रिवाइज कर लेना। अगर आप ये पैटर्न फॉलो करोगे, ये तरीका फॉलो करोगे, तो मैं श्योर करता हूं आपको चीजें याद रहेंगी और आपको कभी ऐसा नहीं लगेगा यार मैं तो भूल रहा हूं चीजों को, मुझे टॉपिक अब बिल्कुल हवा हो गया, मुझे समझ ही नहीं आ रहा कहाँ से क्वेश्चन बनाने हैं, जब पढ़ाई की थी तब तो बहुत अच्छे से आता था, अब आता ही नहीं है। तो ये तरीका यूज करना, ये काफी इफेक्टिव मेथड है, मैंने खुद अप्लाई किया है, मेरे बहुत सारे दोस्त करते थे और किसी ने कभी ये नहीं बोला कि ये इस मेथड से उन्हें कोई नुकसान हुआ है, इससे फायदा ही होगा आपका। तो मैं पर्सनली आपको रिकमेंड करूंगा कि ये मेथड यूज करो और अच्छे से पढ़ाई करो। तो बस छोटा सा वीडियो था ताकि आप लोगों को बता दूं। अगर अच्छा लगा हो तो मुझे अनअकैडमी पे फॉलो कर लो, ताकि वहाँ पे कोई भी मैं क्लासेस लूँ तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। ठीक है, स्पेशल क्लासेस लेता हूँ मैं, फ्री की होती हैं, आप चाहो तो देख सकते हो। फिर ये मेरा टेलीग्राम चैनल है JEE maths by Kumar Aman, इसमें भी आप जुड़ सकते हो। ठीक है, तो thank you all of you. Video पसंद आए तो लाइक और शेयर कर दो, अपने दोस्तों के को भी बताओ, है ना, बिकॉज शेयरिंग इज केयरिंग. और बेल आइकन दबा दो, बेल आइकन दबा दीजिए ताकि आपको हर नोटिफिकेशन पहले मिलती जाए। और चैनल को सब्सक्राइब तो कर ही रखा है आपने, नहीं किया तो अभी कर लो। तो that's all for this lecture, bye bye, अपना ध्यान रखो और ऑल द बेस्ट।